जय हिंद दोस्तों, आप सबका Sleepy Classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज है 26th मई और दोस्तों आज के एडिटोरियल डिस्कशन में हम तीन रेलेवेंट एडिटोरियल्स डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे दो आर्टिकल्स हिंदुस्तान टाइम्स में से। तो दोस्तों हम कंटिन्यू करेंगे अपनी स्टोरी क्वाड की जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, टोक्यो में जो समिट क्वाड का चल रहा है। तो बड़ा अच्छा आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स में हमारे external affairs minister mister S Jaishankar ने लिखा है, तो उसको डिस्कस करेंगे। और दोस्तों एक आर्टिकल अगेन ये role of women in society से रिलेटेड है, जी एस वन का कंपोनेंट है, ये हिंदुस्तान टाइम्स में आया है, investing in front line health staff. तो अभी रिसेंटली आपको, अभी आपने जैसे न्यूज़ में पढ़ा भी होगा, डब्ल्यू एच ओ ने रिकॉग्नाइज करा है आशा जो वर्कर्स हैं हमारे, उनके एफर्ट्स को, खास करके पैंडेमिक के टाइम पे जो वो फ्रंट लाइन पे रहे थे। और एक आर्टिकल दोस्तों हिंदू में से डिस्कस करेंगे, जहां पे बढ़ते हुए एक्सपोर्ट्स की अगर हम बात करें तो चलो हम अभी, हमने ये बात अभी डिस्कस करी थी कि वीट बैन, वीट के एक्सपोर्ट को बैन कर दिया गया है, शुगर के एक्सपोर्ट को आज हमने न्यूज़ में पढ़ा कि उसको भी बैन कर दिया गया है। लेकिन ये जो हम कमोडिटीज एक्सपोर्ट्स कर रहे हैं, this is coming at the cost of what? Of course we want economic development, of course we want कि हमारे फॉरेक्स रिजर्व्स अच्छे हों, ऑफ कोर्स we want कि हम ज़्यादा इंपोर्ट ना करें, ज़्यादा एक्सपोर्ट करें, लेकिन हमारा ये जो एनवायरनमेंट को जो डिग्रेडेशन हो रहा है, what about that? तो ये इश्यूज दोस्तों हम डिस्कस करेंगे। बाकी दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन जो आपको देना चाहता हूँ, एज you know हमारे 50 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फॉर Prelims 2022 चल रहे हैं। सो दोस्तों आज अरविंद सर ने इकोनॉमिक्स का लेक्चर लिया था, तो ये रोज़ दोपहर को 12 बजे यूट्यूब पे लाइव टेलीकास्ट होता है। अब दो ही लेक्चर रह गए हैं, एक कल एनवायरनमेंट का होगा, मनमीत मैम लेंगे, और सैटरडे को साइंस एंड टेक का होगा जो धर्मेंद्र सर लेंगे। तो दोस्तों टाइम बहुत कम रह गया है, तो ये रिवीजन सीरीज का पर्पस है कि कैसे हम ये लास्ट मिनट रिवीजन कर सकें, कैसे आपके साथ ये टॉपिक्स डिस्कस कर सकें। मे बी आपने ये टॉपिक्स पहले ना पढ़े हो, तो ये टॉपिक्स, ये वीडियोस देख के, पीडीएफ डाउनलोड करके आपको ये टॉपिक्स की रिवीजन हो जाएगी। और क्योंकि लास्ट मिनट रिवीजन की बात कर ही रहे हैं, तो दोस्तों हमारी जो 1 मिनट सीरीज है थ्रू the YouTube shorts, इसको देखना मत भूलिएगा। बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पे भी शेयर किए जा रहे हैं। तो दोस्तों आपकी Prelims की लड़ाई में आप अकेले नहीं हैं, हम आपके साथ हैं, और कैसे हम आपकी मदद कर सकते हैं कि आप अपने Prelims को क्रैक कर सकें, उसमें हम पूरी मेहनत कर रहे हैं। और दोस्तों संडे को यानी कि 29 मई को सुबह 10 बजे जुड़ जाइए यूट्यूब पे, लाइव टेलीकास्ट होगा। मैं इंटरनेशनल रिलेशंस के पी वाई क्यूज़ का सेशन लूंगा, तो पिछले 10 सालों में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं I R के, हम सारे डिस्कस करेंगे। और दोस्तों बड़ा अच्छा टाइम है, अभी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं अपना Prelims, अगर पास में है तो आप जानते हैं, तो अगर आप अपना प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप अपने मॉक टेस्ट दे रहे हैं, तो दोस्तों अगर आप स्लीपी के साथ भी टेस्ट देना चाहते हैं, फुल लेंथ टेस्ट देना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक ऑफर चल रहा है, ऑफ 50 कूपन कोड रहेगा। 1000 रुपीज़ का वैसे इसमें 5 फुल लेंथ टेस्ट की प्राइस थी, लेकिन अभी कूपन कोड लगा के आपको 499 की पड़ जाएगी। तो बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी प्रैक्टिस करें, मॉक टेस्ट दें। ऑफकोर्स हम ये नहीं चाहेंगे कि हमारा पहला मॉक टेस्ट 5 जून को हो, खास करके जो बच्चे अपना पहला अटैम्प्ट दे रहे हैं उनके लिए तो स्पेशली मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो बहुत सारे मॉक टेस्ट दे के अपना कॉन्फिडेंस बढ़ा के ही एग्जाम देने जाएं। बहुत बूस्ट मिलता है कॉन्फिडेंस को मॉक टेस्ट देने से, एफ एल टीज देने से। चलिए, क्वाड वैलिडेट करता है प्रधानमंत्री की इंडिया फर्स्ट अप्रोच को, क्या ऐसा है क्या?
आइए जानते हैं। देखिए, अब ग्लोबलाइजेशन की हम बात करें, पिछले 30 सालों में हमने लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन की बातें देखी हैं। ग्लोबलाइजेशन के कई फ़ायदे भी हमने देखे हैं। हमारी फॉरेन पॉलिसी भी बहुत इवॉल्व करी है 1947 से लेके आज तक हमने कितनी तब्दीलियाँ अपनी फॉरेन पॉलिसी में देखी हैं। तो क्या ये कहना गलत होगा कि क्वाड जो है वो भी एक प्लेटफॉर्म है for the Indo Pacific and it is an arena which is reflecting the era of globalization? ये कहना गलत तो नहीं होगा। अब आज के टाइम पे देखो ऐसा है, इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन को आइसोलेशन में नहीं देखा जाता आज के टाइम तो, बल्कि इंडो पैसिफिक ओशन कहा जाता है। हालांकि चाइना के जो लोग हैं, चाइना के जो डिप्लोमेट्स हैं, वो थोड़े नाराज़ हो जाते हैं जब इंडो पैसिफिक टर्म यूज़ किया जाता है। वो कहते हैं कि नहीं, ये इंडो पैसिफिक नहीं, एशिया पैसिफिक रीजन है। लेकिन देखिए, पिछले तीस साल में इस रीजन में बहुत कुछ एक्टिविटीज़ हो रही हैं, बहुत अलायंसेस बन रहे हैं। इनफैक्ट अगर हम एशियान की बात करें तो कितने सारे देश हैं जो एशियान के साथ ट्रेड कर रहे हैं और ASEAN central lies at the core of the Indo Pacific strategy. अब देखो ऐसा है, अब पिछले तीस सालों में जब से कोल्ड वॉर खत्म हुआ है, अब ठीक है, हमने अपनी इंगेजमेंट, हमने लुक ईस्ट की पॉलिसी भी बनाई थी, है ना, लुक ईस्ट की पॉलिसी पीवी नरसिम्हा राव ने 1991 में इस्टेब्लिश करी थी और हमने बाकी देशों के साथ भी ट्रेड करना शुरू करा। बहुत लंबे अरसे से नॉन अलाइन मूवमेंट के चलते हमारी नज़दीकियां सोवियत के साथ थी, तो अमेरिका के साथ, जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ हमारे इतने अच्छे संबंध नहीं बन पाए थे। लेकिन अब कोल्ड वॉर जब खत्म हुआ है तो देखिए हमारे संबंध यूएस के साथ, जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ बहुत मजबूत होते आ रहे हैं पिछले तीस सालों में। इनफैक्ट आज के टाइम पे हम शायद अमेरिका से ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं डिफेंस का सामान as compare to Russia, right. तो क्लियरली हमारे जो इंटरेस्ट हैं that is also going beyond the Indian Ocean. After all India को America as the net security provider in the Indo Pacific region कहता है। अब जो देखिए, जो लॉजिक था इंगेज करने का अमेरिका के साथ, जापान या ऑस्ट्रेलिया के साथ, वो ये था कि ठीक है, अब हमको वो माइंडसेट से निकलना पड़ेगा कि ठीक है यार कि अब हम अपनी, हमने अपनी इकोनॉमिक इंगेजमेंट बढ़ानी है, हमने अपनी इकोनॉमी की ग्रोथ देखनी है। ठीक है, हम कब तक 1991 से पहले तो आपको पता ही होगा तीन प्रतिशत, साढ़े तीन प्रतिशत, फोर परसेंट हमारा जीडीपी ग्रोथ रहता था, इसको हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ भी कहते हैं। लेकिन अब इस बात की समझ आने लगी हमारी फॉरेन पॉलिसी में कि इकोनॉमिक इंगेजमेंट बहुत इंपेरेटिव है और इकोनॉमिक इंगेजमेंट ही हमारी फॉरेन पॉलिसी को गाइड करेगी। अब क्वाड के देशों में कॉमन बातें क्या आती हैं? देखिए, वैसे तो क्वाड की बात तो 2007 से चलती आ रही थी, शिंजो आबे ने ये क्वाड का आइडिया तब दिया था, आ, लेकिन because of some differences Quad को ज़्यादा मटीरियलाइज नहीं करा, इतना ज़्यादा मटीरियलाइज नहीं हो पाया था। क्वाड का हम देखते हैं जो फ्रक्टिफिकेशन है, जो ज़्यादा मटीरियलाइजेशन क्वाड का होता है, वो 2017 के बाद होता है। कॉमन बात क्या है क्वाड देशों की? देखिए, सब डेमोक्रेसीज हैं, सब मार्केट इकोनॉमीज हैं। इंडिया को भी हम बिल्कुल इनवर्ड इकोनॉमी तो नहीं कह सकते हैं, इंडिया को भी आज के टाइम पे हम सोशलिस्टिक इकोनॉमी तो नहीं कह सकते हैं। 1991 से पहले खैर इंडिया ज़रूर थोड़ा सोशलिस्टिक था, लेकिन 1991 से पहले जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका बिल्कुल भी सोशलिस्टिक नहीं थे। अब हमारे तीनों देशों के साथ वो टू प्लस टू जो मिनिस्टीरियल डायलॉग है वो भी एग्जिस्ट करता है, यानी कि डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर्स के साथ जो डायलॉग होता है, यानी कि हमारे रक्षा मंत्री और फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर्स और उनके जापान के भी, ऑस्ट्रेलिया के भी, अमेरिका के भी डिफेंस और foreign affairs ministers periodically interact करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है।
ये जो चारों देश हैं ये मेंबर्स भी हैं एशियन लेड फोरम के, अच्छे संबंध है एशियान के साथ। हमारी पॉलिसी एक्ट ईस्ट जो कि मोदी जी ने 2014 में दी थी, तो 1991 में आ, हमारी पॉलिसी लुक ईस्ट थी और लुक ईस्ट का नाम पोस्ट 2014 एक्ट ईस्ट रखा गया। तो उसके चलते हमारा भी फोकस है, बहुत इंपेरेटिव हमारा है कि हम कैसे अपने कल्चरल टाइज, कैसे अपने इकोनॉमिक टाइज, कैसे हम अपने people to people ties, civilizational ties South East Asian region के साथ बढ़ा सकते हैं। तो ये कॉमन बातें आती हैं और हम ये चारों ही देश चाहते हैं कि भाई इंडो पैसिफिक की जहाँ पे बात होती है, जब हम फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की बात करते हैं तो जो सेंट्रलिटी है वो एशियान की ही बनी रहे, यानी कि association of South East Asian Nations, because बहुत सारे एशियान देश हैं जो कि चाइना से बहुत दुखी हैं, because China जो अपना अग्रेशन दिखाता है, अपना मस्कुलर पॉलिसीज दिखाता है इस रीजन में, उसके चलते बहुत ज़रूरी है कि ये जो चारों देश हैं वो एशियान को सपोर्ट करें और एशियान जो है वही कोर बना रहे इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी का। अब देखिए कन्वर्जेंसेस की बात करें तो बहुत हमने चर्चा क्वाड को लेकर पिछले दो दिनों में करी भी है, तो मोर और लेस रेपिटेटिव ही है, लेकिन चलो फिर भी हम डिस्कस कर ही रहे हैं। तो यहाँ पे क्वाड ने जैसे आपका Indo Pacific economic forum launch करा गया है, है ना, इस मीटिंग में जो टोक्यो में क्वाड मीटिंग हुई है, तो यहाँ पे क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज की बात करी गई है, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज है, artificial intelligence, machine learning, blockchain technology, right, five G की बात करी गई है। उसके अलावा क्लाइमेट चेंज की अगर हम बात करें, ग्रीन शिपिंग प्रैक्टिसेस की बात करें, यहाँ पे बहुत सारा इंफॉर्मेशन एक्सचेंज, मैरिटाइम प्रैक्टिसेस और इवन स्पेस डोमेन प्रैक्टिसेस में भी डिस्कस करा गया है। तो अब देखिए, अब डेफिनेटली इंडिया के लिए बहुत अच्छा मौका है, because अगर हम क्वाड देशों की बात करें तो शायद इनके पास जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका के पास थोड़ी टेक्नोलॉजी भी ज़्यादा बेहतर है, ग्रीन टेक्नोलॉजी भी बेहतर है और साथ में एफिशिएंट फंडिंग भी है जो कि वो इंडिया को भी प्रोवाइड कर सकते हैं कि हम भी अपने टारगेट्स मीट कर सकें। हम देखिए ना, हमारी भी पॉलिसी है ग्रीन हाइड्रोजन की अगर हम बात करें, हमारी जो न्यू हाइड्रोजन पॉलिसी है जो 2047, तो वो कितना एम्बिशियस पॉलिसी हमारी भी है कि हम चाहते हैं कि आने वाले समय में हम अगर इंडिया की बात करें, India becomes a hub for green hydrogen. Now उसके बाद अगर हम स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम्स की बात करें, science, technology, engineering and mathematics, STEM का जो फुल फॉर्म होता है, तो इसको लेके भी बहुत चर्चा करेगी, इसको लेके भी बहुत कोलैबोरेशन किया जा सकता है। And of course last but not the least, यहाँ पे ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस और डिजास्टर रिस्पॉन्स की अगर हम बात करें, because let's not forget जो 2004 में सुनामी आई थी इंडियन ओशन रीजन में, उसके चलते भी क्वाड का आइडिया मूट करा गया था। तो अब अगर in the wake of such a disaster, तो डेफिनेटली कैसे और एफिशिएंटली ह्यूमन असिस्टेंस बढ़ाई जा सकती है। और डेफिनेटली एक और फैक्टर भी यहाँ पे ह्यूमन ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस में आता है, वो है कोविड पैंडेमिक के चलते जो प्रॉमिस करा है क्वाड देशों ने कि हम बाय 2022 1 billion vaccine Indo Pacific nations को प्रोवाइड करेंगे। अब टेक अवेज क्या रह चुके हैं, देखिए पहला टेक अवे तो ये है कि क्वाड जो मेंबर्स हैं, क्वाड मेंबर्स ने कमिटमेंट करी है कि देखिए चाइना के बहुत एम्बिशियस प्रोजेक्ट्स हैं इंडो पैसिफिक में। अब चाइना के पास बहुत ज़्यादा फॉरेक्स रिजर्व्स हैं। अब क्वाड देशों ने भी कमिटमेंट करी है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चरल डेफिसिट है, जो डेवलपमेंट डेफिसिट है इंडो पैसिफिक नेशंस में, वो हम मीट करने की पूरी सहायता करेंगे। And the Quad members have decided to extend over 50 billion dollars of infrastructure assistance. ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्यू चैम्प करके एक एक्रोनिम आ जाता है, यानी कि क्वाड ने क्लाइमेट चेंज और अडेप्टेशन Strategies के ऊपर भी बात करी है।
ये बहुत सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है। हम बार बार ये बात करते रहते हैं कि क्लाइमेट चेंज के चलते जो सी लेवल राइज हो रहा है, जो आइस कैप्स मेल्ट कर रहे हैं, उससे जो हमारी ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंट्रीज़ हैं, खास करके जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, वो बहुत ज़्यादा नुकसान में जा सकती हैं आने वाले टाइम में, बहुत एडवर्स इफेक्ट्स देख सकते हैं। और इंडो पैसिफिक अगर ब्लॉक की बात करें तो यहाँ पे भी देखिए बहुत सारी कंट्रीज ट्रॉपिकल रीजन में लाई करती हैं, लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज भी हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि क्लाइमेट चेंज और अडेप्टेशन प्रैक्टिसेस का भी जिक्र यहाँ पे करा जाए। फाइव जी की बात यहाँ पे करी गई है, I P E F की बात करी गई है, I P F को लेकर हमने कल भी डिस्कशन किया था, और यहाँ पे बात करी गई Indo Pacific partnership for maritime domain awareness. तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक और इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता हूं। तो सोशियोलॉजी 2023 के कोर्सेज भी ऑपरेशनल है दोस्तों, तो यदि आप अगले साल अपना पेपर देंगे या यदि आप इस साल भी मेंस लिखेंगे अपना सोशियोलॉजी ऑप्शनल के साथ, तो जैसे कि आप जानते हैं शेखर सर हमारे सोशियोलॉजी के फैकल्टी हैं, तो अगर आपने हमारे कोर्सेज अवेल करने हैं दोस्तों तो आप कोर्सेज अवेल करने के लिए हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, वेबसाइट पर जाकर इन कोर्सेज के बारे में इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आपको यहाँ पे सोशियोलॉजी की मेंटरशिप भी मिलेगी, तो एक पर्टिकुलर कोर्स है जहाँ पे शेखर सर आपको पर्सनल मेंटरशिप देंगे, तो आप दोस्तों ये फीचर्स देख सकते हैं पीडीएफ डाउनलोड करके, एंड नंबर पे जरूर कॉल करिएगा, ये हमारा नंबर है एंड आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और चलिए अगला article, investing in frontline health staff is crucial. अब देखिए बहुत एक रिमार्केबल बात है, आज से दो साल पहले किसी को कुछ पता नहीं था कि कोरोना की महामारी से कैसे लड़ा जाएगा, और देखिए आज के टाइम पे चलो बहुत, बहुत सारे देश हैं जो कोरोना से निकले हैं, बहुत सारी मौतें भी हुई हैं, चलो एक और कॉन्ट्रोवर्सी कि कितने मरे कितने नहीं मरे। देखिए एक भी जान जाए तो वो भी बहुत दुखित बात होती है, लेकिन एक बहुत रिमार्केबल बात है कि आज 2022 में, आज जब दो साल हो चुके हैं कोविड को आए को, हमने बहुत मॉन्यूमेंटल फिगर अचीव करा है। आज हमने लगभग टू बिलियन वैक्सीन्स जो डोजेज हैं वो एडमिनिस्टर कर ली हैं, और ये बहुत अनप्रेसिडेंटेड है। अब देखिए ये जो सब काम हुआ है, इतनी सारी लोगों को जो वैक्सीन पहुंचाई गई है, बच्चों से लेके बूढ़ों तक, ये देखिए बहुत टीम एफर्ट की वाली टीम एफर्ट की यहाँ पे बात है। यहाँ पे बहुत सारे फ्रंट लाइन जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी भी यहाँ पे बहुत कंट्रीब्यूशन है। और खास करके दोस्तों यहाँ पे बात करें आशा वर्कर्स की, तो आशा वर्कर्स का यहाँ पे बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा था, खास करके रूरल एरियाज में और सेमी अर्बन एरियाज में। इनफैक्ट आशा वर्कर्स को भी रिसेंटली ऑनर भी करा गया था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कि उन्होंने कितनी अच्छी सर्विस करी, कितनी मदद करी पैंडेमिक के टाइम पे जब सब बंद था, ठीक है, जब सब लॉकडाउन में था, लेकिन वो नहीं डरे, वो फिर भी घर घर जाके औरतों के लिए, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए उन्होंने सेवा करी, वैक्सीन्स पहुंचाई, वैक्सीन एडमिनिस्टर करी, राइट। तो ये बहुत ही रिमार्केबल बात है। तो दोस्तों अगर आशा की बात करें यहाँ पे, तो आशा यानी कि accredited, accredited social health activist होते हैं, right. They are the only activist in the public health care system, ठीक है। आशा जो है एक लोकल पर्सन है, आपके, आपके जो गली मोहल्ले में जो लोकल जो लोग होते हैं, खास करके जो औरतें होती हैं, वो आशा वर्कर्स होते हैं, उनको ट्रेन किया जाता है, कैपेसिटी डेवलपमेंट ट्रेनिंग उनको दी जाती है और उनको परफॉर्मेंस बेस्ड पेमेंट मिलता है, ठीक है। अगेन यहाँ पे देखिए, अब ये आशा का टॉपिक हम डिस्कस करें, यहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट की भी बात आ जाती है, because उनको परफॉर्मेंस बेस्ड पेमेंट्स मिल रही है, तो उनको इंकरेज किया जाता है कि कैसे वो बेहतर परफॉर्म कर सकें, कैपेसिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं, कैसे उनकी कैपेसिटी डेवलपमेंट बढ़ाई जा सकती है, ठीक है।
जो जर्नी है, खास करके जो जर्नी आशा वर्कर्स की रही है, this is a success of the National Health System Resource Centre और in collaboration with the states. अब देखिए ह्यूमन रिसोर्सेज जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है पब्लिक हेल्थ सिस्टम के, तो जितना इन्वेस्ट करें ह्यूमन रिसोर्सेज में उतना कम माना जाता है। तो हमको ज़रूरी है कि चलो अभी तो हमने बहुत रिमार्केबल, देखिए डॉक्टर्स को नहीं पता था ये बीमारी कौन सी है, वैक्सीन्स नहीं आ रही थी, ठीक है, सरकार को भी लोग बहुत सारा कुछ ब्लेम कर रहे थे कि वैक्सीन्स हम, देखिए अब जो वैक्सीन मैत्री पॉलिसी चली थी तो बहुत सारे लोगों ने भी ब्लेम करा सरकार को कि सरकार वैक्सीन्स बाहर एक्सपोर्ट कर रही है, यहाँ पे लोग मर रहे हैं तो यहाँ पे लोगों को वैक्सीन्स नहीं मिल रही, तो तरह तरह की बातें चल रही थी, आसान काम नहीं था। पब्लिक हेल्थ चैलेंजेस बहुत आए थे, पब्लिक हेल्थ सिस्टम हो, हॉस्पिटल्स हो, सबको बहुत ज़्यादा चैलेंज फेस करना पड़ा था। लेकिन ये जो कम्युनिटी हेल्थ वॉलंटियर्स हैं, आशा वर्कर्स हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत करी, फ्रंट लाइन पे रहे और आज हम ये देख सकते हैं कि आज हम काफ़ी हद तक हम सब में एक इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी है कि कोरोना का कोई वेव आता भी है तो कोई भयंकर बात नहीं होगी, भगवान करे कोई भयंकर बात ना ही हो। अब यहाँ पे बात करें रूरल अर्बन इनिशिएटिव्स की दोस्तों, तो देखिए अब जैसे नेशनल हेल्थ मिशन है या मिशन इंद्रधनुष है, तो मिशन इंद्रधनुष की अगर हम बात करें तो जैसे कि आप जानते होंगे दो साल की उम्र तक के जो बच्चे हैं या जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनको इम्यूनाइज किया जाता है, उनको वैक्सीन्स दी जाती हैं, खास करके उन बीमारियों के अगेंस्ट जो कि वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीजेस होते हैं, ठीक है। अब ये मिशंस भी बहुत सक्सेसफुल रही थी, इन मिशंस को भी ऑपरेट किया गया था। उसके बाद thanks to the improved and thanks to the improved availability of the electricity कि भाई ये सब जो लॉजिस्टिकल चैलेंजेस थे, ट्रांसपोर्टेशन चैलेंजेस थे, वो सब नहीं हो पाए, ठीक है। एंड अगर हम बात करें urban primary health care system की ना, ऑब्वियसली उसका कोई मुकाबला तो नहीं है रूरल वंस के साथ। ऑब्वियसली जो रूरल हेल्थ केयर सेंटर्स हैं वो काफ़ी पीछे हैं as compare to the urban primary health care centre, but nevertheless कोशिश करी गई थी कि कैसे जो प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम है, इनफैक्ट आपको याद होगा अगर आपने वैक्सीन्स भी लगवाई हैं तो मोस्टली अगर आपको जो आपका अपॉइंटमेंट होता था वैक्सीन का तो आपको किसी health primary health care centre पर ही बुलाया जाता था आपको वैक्सीन डोज एडमिनिस्टर करने के लिए। तो अब डेफिनेटली ये मौका था पैंडेमिक के चलते कि कैसे हम अपने प्राइमरी हेल्थ केयर सेक्टर को भी थोड़ा डेवलप कर सकते हैं, थोड़ा स्ट्रेंथन कर सकते हैं। और अगर हम अर्बन एरियाज की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे एक्टिव अर्बन लोकल लीडरशिप देखने को मिली थी, बस्ती लेवल पे, वार्ड लेवल पे, चाहे वो वैक्सीन पहुँचानी है, चाहे वो कुछ अगर माइग्रेंट्स हैं जिनके पास खाना नहीं है उनको कुछ खाने की राहत पहुँचानी है, तो हमने अर्बन लेवल पे भी बहुत ज़्यादा कम्युनिटी इंगेजमेंट देखी थी और बहुत एक्टिव अर्बन लोकल लीडरशिप भी देखी थी। वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग की बात करें, देखिए यहाँ पे इंडिया को global vaccine manufacturer of the world कहा जाता है ना, फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है, right, thanks to Serum Institute of India, thanks to Bharat Biotech. अब देखिए डॉक्टर्स के लिए भी बहुत मुश्किल बात थी इस बीमारी के बारे में पता लगाना, दिन रात डॉक्टर्स ने एक करा कि भी कौन सी वैक्सीन निकालें, कैसे वैक्सीन निकालें, क्या उसका इकोसिस्टम रहेगा, ठीक है। और ये नहीं सिर्फ इंडिया में नहीं, बहुत सारे देशों में, बहुत सारे देशों में लोगों को नहीं पता था, नई बीमारी है, इतनी जल्दी कोई वैक्सीन नहीं बनती है, लेकिन वो हमने कर दिखाया, राइट। तो चाहे वो कोविशील्ड है, चाहे वो कोवैक्सीन है, सारे किस्म की वैक्सीन यहाँ पे अवेलेबल हैं।
And obviously technology also played a very important role. अगर हम अपने कोविन प्लेटफॉर्म की बात करें, आरोग्य सेतु ऐप की बात करें, ये मेरे को बड़ी अच्छी लाइन लगी यहाँ पे जो मैंने हाईलाइट करी है, when a whole of government, whole of society approach is adopted, gains are made faster. तो दोस्तों यहीं पे तो आता है सबका साथ सबका विकास। देखिए यहाँ पे एक साझी कोशिश है सरकार के द्वारा, कम्युनिटी के द्वारा। अब कोरोना से सिर्फ सरकार नहीं लड़ सकती है, हम सबको इकट्ठे होकर लड़ना था कोरोना से। तो यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर कंट्रीब्यूशन है, चाहे रोल ऑफ टेक्नोलॉजी है, चाहे सरकार का रोल की बात करें, चाहे सोसाइटी के रोल की बात करें। और अगर ये कोलैबोरेशन जितनी ज़्यादा स्ट्रांग होगी उतनी ही जल्दी हम गेन्स देख पाएंगे। तो आज का लास्ट एडिटोरियल जो हिंदू में आया है, be concerned of the growing exports. तो देखिए यहाँ पे बात हो रही है एमिशंस एम्बॉडेड एक्सपोर्ट्स की। अब अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया एक one of the leading exporters of the carbon emissions embodied products माना जाता है। अब आप पूछेंगे कि सर ये कार्बन एमिशंस एम्बॉडेड क्या होता है? देखिए कार्बन कार्बन एमिशन एम्बॉडेड वो होता है कि देखिए जो भी आपकी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, जो भी आप प्रोडक्ट्स बना के एक्सपोर्ट कर रहे हैं, कोई भी आप गुड्स बना रहे हैं जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, चाहे वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है, चाहे वो एग्रीकल्चर कमोडिटीज है, उसको बनाने में कार्बन डाइऑक्साइड कितना एमिट किया जा रहा है, ठीक है, उसको कहते हैं एम्बॉडेड कार्बन। अब चाइना की बात करें तो China largest exporter of carbon emissions embodied product माना जाता है, ठीक है। अगर इंडिया के टोटल कार्बन एमिशन एक्सपोर्ट्स की बात करें तो पिछले कुछ 25-26 सालों में, 27 सालों में वो काफी बढ़ चुका है, ठीक है। तो कहाँ अगर हम 1994-95 की बात करें, जब इंडिया ने डब्ल्यूटीओ ज्वाइन किया था 95 में, तो हमारे जो कार्बन एमिशन एक्सपोर्ट थे वो 80, लगभग 80 मिलियन टन्स के आसपास थे, और आज वो कहाँ 430 मिलियन टन्स के आसपास आ चुके हैं। तो 5 गुना ज़्यादा हमारे जो कार्बन एमिशन एक्सपोर्ट्स हैं उसमें हमको इंक्रीमेंट देखने को मिला है। और अगर हमको नेट कार्बन डाइऑक्साइड एक्सपोर्ट्स की बात करें तो वो कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है? डिफरेंस निकालना है between the carbon emissions embodied exports and the carbon emissions embodied imports. चलिए, तो ग्लोरिफिकेशन ऑफ एक्सपोर्ट्स, अभी एक्सपोर्ट्स की अगर हम ग्लोरिफिकेशन ऑफ एक्सपोर्ट्स की बात करें तो पीछे बहुत एक हमको शाबाशी भी मिली थी कि हमने 400 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट टारगेट अचीव किया था, हमने 400 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट किए थे, ठीक है। महामारी के टाइम पे, कोरोना के टाइम पे, जब सब इकोनॉमीज कॉन्ट्रैक्ट कर रही थी, रिसेशन हो रहा था, तो हमने देखा सरप्राइजिंगली हमारे फॉरेक्स रिजर्व्स में बहुत हमको इंक्रीमेंट देखने को मिला था। अभी हाल में हमने ये भी बात करी थी, वीट एक्सपोर्ट्स हो चाहे राइस एक्सपोर्ट्स हो, तो चाहे पैंडेमिक था, चाहे रशिया यूक्रेन की लड़ाई है, तो इंडिया के पास मौका आया कि कैसे इंडिया और ऑल्टरनेटिव मार्केट्स एक्सप्लोर कर सकता है, एक्सेस कर सकता है, राइट। तो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी की बात आती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक और बात सोचने की भी है ना कि देखिए हमारी एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस तो बहुत स्टेलर हो चुकी है, ठीक है, फॉरेक्स रिजर्व्स में भी बहुत हमने इंक्रीमेंट देखा, लेकिन हमने हमने वातावरण को कितना हार्म किया है, वातावरण को कितना प्रदूषित किया है, हमारे जो नेट कार्बन एमिशन एक्सपोर्ट्स हैं वो कितने ज़्यादा बड़े हैं, तो ये बात सोचने वाली है। देखिए अब होता क्या है, जो बहुत सारी जो डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं, है ना, अमेरिका है, जर्मनी है, फ्रांस है, वो क्या कर रहे हैं, वो नेट इंपोर्टर्स बन रहे हैं ऑफ the polluted goods. अब वो क्या कर रहे हैं, वो अपने देशों में इस तरह के कार्बन इंटेंसिव प्रोडक्ट्स वाली जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं वो नहीं बना रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं, वो प्रेफर कर रहे हैं कि जो ऐसे जो इंटेंसिव कार्बन इंटेंसिव जो प्रोडक्ट्स हैं ना, वो उन देशों में ना बने बल्कि डेवलपिंग देशों में बने और वहां से हम इंपोर्ट करें।
ठीक है, अब वो अपने वातावरण का तो ख्याल रखना चाहते हैं, लेकिन डेवलपिंग देशों में इस तरह के जो प्रोसेसेस चल रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस चल रही हैं, यहाँ पे ये सवाल खड़ा उठता है कि ये कब तक चलता रहेगा, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट नाम की भी कोई चीज़ होती है, है ना। अब देखिए, अब ये जो डेवलप्ड इकॉनमीज हैं, अगर हम यूरोपियन यूनियन की बात करें, इन्होंने तो बहुत स्ट्रिंजेंट एनवायरमेंटल मेजर्स भी अडॉप्ट करे हैं। ठीक है, तो आपका कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म है एक जो यूरोपियन यूनियन ने अडॉप्ट करा है, है ना, सी बी ए एम कहते हैं इसको। यानी कि भी यूरोपियन यूनियन के देशों ने कहा है कि भाई हम उन देशों के साथ ट्रेड कम करेंगे जो कि बहुत हाईली कार्बन इंटेंसिव प्रोडक्ट्स बनाते हैं, और जो देश बहुत हाईली कार्बन इंटेंसिव प्रोडक्ट्स बनाते हैं ना, अगर उनसे हम इंपोर्ट करेंगे तो उसके ऊपर एक टैक्स लगेगा। ठीक है, उसको हम सी बी ए एम टैक्स कहते हैं। अच्छा, यहाँ पे ना एक और बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो मुझे एक बात बताइए कमेंट सेक्शन में, क्योंकि हम बात कर रहे हैं सी बी ए एम की, तो फिट फॉर 55 क्या है? ठीक है, Prelims भी पास में है, चलो Prelims के अगर पास में है तो हो सकता है आपको एक क्वेश्चन पूछा भी जाए, ये करंट अफेयर्स में भी था फिट फॉर 55, तो मैंने आपको सी बी एम के बारे में थोड़ा बताया, मेरे को फिट फॉर 55 के बारे कमेंट सेक्शन में बताइए। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं एनवायरमेंट एंड इकोनॉमी का, तो यहाँ पे बात करेंगे क्यूजनेट्स कर्व के बारे, एनवायरमेंटल क्यूजनेट्स कर्व के बारे। अब आप इस कर्व को देखिए, अब ये कर्व क्या कहता है, देखिए जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है ना, देखिए अब हर एक देश को इकोनॉमिक डेवलपमेंट करनी है, हर किसी की अपनी डेवलपमेंटल नीड्स हैं, राइट। अब डेफिनेटली इंडिया भी चाहता है कि हम डेवलप करें, इसी के कारण हमने अपना जो टारगेट भी है नेट जीरो का वो 2050 नहीं बट 2070 का अनाउंस करा है। अब देखिए जैसे जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट होती है ना किसी भी देश की, डेवलपिंग कंट्री की, उसी तरह से आप देख रहे हैं जो लेवल ऑफ एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन है वो बढ़ रहा है। एक पीक आता है, एक प्लेटू आता है, ये टर्निंग पॉइंट यहाँ पे कहते हैं, जब इंडस्ट्रियल ग्रोथ काफी ज्यादा हो जाती है और एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन भी बहुत ज्यादा हो जाती है। लेकिन इस टर्निंग पॉइंट के बाद जब आपकी एक लेवल ऑफ ग्रोथ अचीव हो चुकी है, अब आज के टाइम पे डेवलप्ड इकोनॉमीज में एक बहुत अच्छी लेवल ऑफ ग्रोथ अचीव हो चुकी है, ठीक है, लेकिन इंडिया में भी वो ग्रोथ अचीव नहीं हुआ। लेकिन जैसे आप उस लेवल ऑफ ग्रोथ को अचीव करते हैं इकोनॉमिकली या इंडस्ट्रियली, वैसे वैसे आपका जो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन है उस इस पॉइंट के बाद वो कम होना शुरू हो जाता है। इनिशियली तो आपका एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन भी बढ़ रहा है और आपका जीडीपी ग्रोथ भी बढ़ रहा है, लेकिन एक पॉइंट आएगा, हर एक इकोनॉमी, हर एक इकोनॉमी में ऐसा रहता है, ठीक है, जो भी डेवलप्ड इकोनॉमी भी आज रही है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन अचीव करने के बाद एक टाइम आता है जब एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन कम होना शुरू हो जाता है, ज्यादा नहीं बट कम होना शुरू हो जाता है। अब what is India exporting? <clears throat> देखिए हम यहाँ पे चावल बहुत एक्सपोर्ट करते हैं, कितनी बार हम बात करते हैं, ये बात तो हम बहुत बार कर चुके हैं। वाटर, अगर राइस है, शुगर है, कि कितने वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स हैं। अब देखिए under the garb of exporting rice, अब India top most rice exporter माना जाता है। अभी पीछे मैंने आंकड़े भी शेयर करे थे आपके साथ, है ना, हमने 21 million metric ton of rice export करा है, है ना, और हम टारगेट्स रख रहे हैं कि हम कैसे इसको बढ़ा के आगे जाके 30 मिलियन मेट्रिक टन तक भी लेके जा सकें। लेकिन बा-, बात यहाँ पे ये आती है समझने वाली कि हम पानी कितना ज़्यादा डिप्लीट कर रहे हैं। तो ये सोचने वाली बात है कि हम ऐसे प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट क्यों कर रहे हैं ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि आज के टाइम पे चलो हम राइस के लिए सेल्फ सफिशिएंट हैं, वीट के लिए सेल्फ सफिशिएंट है, बजाय कि हम वीट और राइस बहुत ग्रो करें, क्यों ना वीट और राइस हम इंपोर्ट करना शुरू करें बाकी देशों से। थाईलैंड कितना ज़्यादा राइस एक्सपोर्ट करता है, हम अपना यहाँ पे पानी क्यों डिप्लीट कर रहे हैं? Because पानी देखिए आने वाले समय में तो अगर पानी नहीं होगा पीने के लिए तो वो फूड सिक्योरिटी भी, भी इंपैक्ट करेगा। तो आज तो हम बूस्ट कर सकते हैं अपने राइस और वीट के फिगर्स को, but what about in the coming times, उसके बाद क्या होगा जब पानी पीने को नहीं बचेगा? ठीक है, तो यहाँ पे वे फॉरवर्ड की बात करें तो यहाँ पे सजेशन दिया गया है कि बहुत सारे जो डेवलप्ड देश हैं वो एनवायरमेंटल टैक्स इंपोज करना उन्होंने शुरू कर दिया है। ठीक है, अगर हम OECD कंट्रीज की बात करें, organisation of economic cooperation and development countries की बात करें, तो इन्होंने भी एनवायरमेंटल टैक्स लगाना शुरू कर दिया है विच रफली कॉन्स्टिट्यूट्स 2% ऑफ the GDP. अगर इंडिया की बात करें तो यहाँ पे एनवायरमेंटल टैक्स जो है वो थोड़ा कम है as compare to the developed economies, one percent of the one percent of the tax as a percentage of GDP. ठीक है, तो बहुत जरूरी है कि आने वाले समय में हम वाटर सेविंग पॉलिसीज के ऊपर फोकस करें। लाइक जो हमारी नेशनल वाटर पॉलिसी है वो भी इस पर एम्फसाइज करती है। माइक्रो इरिगेशन की बात करें, ड्रिप इरिगेशन की बात हो, because आने वाले समय में अगर इस तरह के वाटर इंटेंसिव प्रोडक्ट्स हम एक्सपोर्ट करते रहेंगे जो कि मीथेन गैस भी बहुत इमिट कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस भी बहुत इमिट कर रहे हैं, तो वो हमारी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए अच्छा नहीं होगा। जाने से पहले क्वेश्चन दोस्तों पॉलिटी से रिलेटेड है, 2012 में आया था, कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना। तो बताइए इसमें से कौन से प्रोविजंस हैं जो हमारे संविधान में हैं जिसका जो इफेक्ट है वो हमारी एजुकेशन पे आता है। आ, पहला है डीपीएसपी, दूसरा है rural, rural and urban local bodies, तीसरा है फिफ्थ शेड्यूल, चौथा ऑप्शन है, चौथा स्टेटमेंट है सिक्स्थ शेड्यूल और पांचवा है सेवन शेड्यूल। तो क्या सही ऑप्शन है आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। और दोस्तों आज एक ही क्वेश्चन फ्रेम फ्रॉम एडिटोरियल रहेगा। अब क्योंकि Prelims भी पास में है तो दोस्तों कोई नहीं, हम एक बार आपके Prelims हो जाएंगे तो एडिटोरियल्स में और क्वेश्चन डाला करेंगे, तब आपकी जो तैयारी होगी थोड़ी मेंस ओरिएंटेड होगी। तो आज का क्वेश्चन रहेगा, the growing consumption in rich countries has come at a cost for developing countries such as India. इस स्टेटमेंट को क्रिटिकली इवैल्यूएट करिए ढाई सौ शब्दों में। सो, दोस्तों आज के लिए इतना ही। दोस्तों बाकी मिलेंगे हम कल और चर्चा के साथ, तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, जय हिंद।